हेलो तो स्वागत है आप सबका teams4win में बात करने वाले हैं अपना जो आज का t10 का मैच रहेगा किस किस के बीच में। एक तरफ है एडेक्स नाइट सीसी और दूसरी तरफ है मैटे डी, ऐसा ही कुछ नाम है, देख लो, मटर बोलो तो बोल लो, नहीं तो मैटे डी सीसी ऐसा, ठीक है। हाँ, तो आज इन दोनों का मैच क्या रहेगा भाई, t10 का मुकाबला। अब क्या कुछ प्रेडिक्शंस रहती है, क्या टीम बनकर आती है, कौन से अच्छे रहेंगे, कौन से रहेंगे बुरे खिलाड़ी अपने लिए जिनको नहीं लेना है टीम में, और क्या और टीम बन के आएगी, सारी चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ साथ वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ है तो फटाफट से वो भी कर लो, ठीक है। और साथ साथ वीडियो को शेयर भी कर देना जो भी फैंटेसी खेलते हो आपके साथ में। एंड और क्या कर सकते हो, और आपको ये काम करना है, अगर आप चैनल पर नए हो, अपने टेलीग्राम को भी ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और साथ साथ फर्स्ट कमेंट में भी है, फटाफट से जाके Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लेना। पहले से किया हुआ तो बहुत अच्छा है, अगर मिस कर रहे हो तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो फिर, ठीक है। तो जल्दी जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी बात करते हैं मैच की, तो मैं देखो यहाँ से एडेक्स नाइट वर्सेस मैटरडी क्रिकेट क्लब के बीच में रहेगा मैच। सीधा आते हैं, एक बजे रहेगी वैसे इस मैच की हेडलाइन। ग्राउंड यही है मार्सा क्रिकेट क्लब, जहाँ पर ये हमेशा खेलते हैं। बाकी आते हैं अपना नेक्स्ट निकल कर सीधा भाई यहाँ से मैं बोलता हूँ जल्दी जल्दी मैं आपको पहले बता देता हूँ ताकि वीडियो में आपको लेट तक ये चीज़ का इंतजार ना करना पड़े। और ये बेहतर चीज़ है Real11 आज के लिए, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ना आपको क्या है कि बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है अलग अलग, जैसे कि जीएसटी नहीं लगता है, आप बोलो बहुत सारी ऐप पर नहीं लगता है, ठीक है भाई मान लिया आपकी बात, बट टीडीएस ये तो नहीं हर जगह लगता है ना, बट यहाँ नहीं लगता है। टीडीएस आपको यहाँ पर जो हंड्रेड परसेंट कैशबैक के रूप में मिल जाता है, साथ साथ एंट्री फीस भी कम है और बहुत सारे फीचर्स है, साथ आगे गिव अवेज भी आने वाले हैं। इंडिया से ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ भी है, बिग बैश भी है, प्रो कबड्डी भी चलने वाला है, तो बहुत सारी चीज़ें और अलग अलग फीचर्स भी है यहाँ पर। जाओगे तो पता चलेगा ना, ऐसे मैं सब कुछ कैसे समझा पाऊंगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है Real11 का, डाउनलोड कर लेना। रेफर कोड में OMKAR ज़रूर यूज़ करना। काफ़ी लोग बोल रहे थे इनवैलिड बता रहे, शायद आप गलत यूज़ कर रहे हो, ओ एम के ए आर, ठीक है, OMKAR आपको यूज़ करना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने ये चीज़ भी लिख दी है, तो रेफर कोड को भी लिख दिया है, तो वहाँ से भी आप देख लेना चाहे तो उस तरीके से आपको करना है। बाकी बहुत सारे अलग अलग फीचर्स है, बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं, जाओगे तो आपको पता चलेगा, देखो जाके। और गिव अवेज भी आगे आने वाले हैं, तो रेफर कोड यूज़ करना बिल्कुल मत भूलना। बाकी यहाँ पर सबसे बड़ा फ़ायदा यही है, देखो टीडीएस यहाँ पर मिल जाता है, मतलब जितना प्रॉफिट, एक तो जीएसटी लगे, अब वो तो लग नहीं रहा है यहाँ पर, ठीक है, और बट यहाँ पर टीडीएस में मिल जाता है आपको वापस। बाकी आते हैं ज़रा सीधा अपनी प्लेइंग इलेवन के ऊपर। एडेक्स नाइट सीसी के बीच में क्या कुछ आज के लिए रहेगी भाई कहानी, ठीक है। यहाँ से देखा जाए तो बासिल जॉर्ज आपको ओपन करता हूँ, देखिए इस टीम का सबसे बेहतर खिलाड़ी तो नहीं, सेकंड बेस्ट खिलाड़ी मान सकते हो, क्योंकि सबसे बेहतर सैमुअल स्टैनिलोस है, जिसमें बासिल जॉर्ज का अगर हम बात करें 89 मैच में 2000 से ऊपर रन है, 2300 रन है तकरीबन, 32 का एवरेज है और 52 विकेट्स भी इसने निकाल रखे हैं 53 मैचेस में बॉलिंग करते हुए। अभी हाल फिलहाल ये बॉलिंग नहीं करा रहा है, ठीक है। अभी के जो रिसेंट के टी ट्वेंटी मैचेस हैं, t10 के मैचेस हैं, उसमें इसने बॉलिंग नहीं कराई है। बाकी सैमुअल स्टैनिलोस रहता है, 69 मैच में 1500 रन है, 30 का एवरेज है, 30 विकेट निकाले हुए हैं 29 मैचेस में। अब इसका क्या निकल कर आता है, ये रिसेंट में बॉलिंग भी करा रहा है, बैटिंग भी कर रहा है, दोनों से पॉइंट्स दे रहा है। तो एक सीवीसी बहुत बढ़िया पिक बनता है। अभी रिसेंट फॉर्म देखोगे तो आप खुद बोलोगे सीवीसी के लिए। बाकी यादव मनु है, 15 मैच में 126 रन है, 14 का एवरेज है, 3 ही मैच में आज तक बॉलिंग कराई जिसमें 0 विकेट है। अब आप ये बोलोगे यहाँ पर ये तो ठीक है, राइट आर्म फास्ट हो गया, राइट आर्म मीडियम हो गया है, राइट आर्म स्पिन हो गया, राइट आर्म लेग ब्रेक हो गया, आर ए यू क्या है भाई? देखो ऑफिशियल साइट पर ना एक चीज़ मेंशन है, R A U right arm under arm, भाई यही बॉलिंग करता है, यही मेंशन किया हुआ था ऑफिशियल साइट वालों ने इस प्लेयर के बारे में, ठीक है कि भाई राइट आर्म अंडर आर्म ये बॉलिंग करता है। हालांकि मेरे को लगता नहीं इसकी बॉलिंग मिलेगी, तो एज अ प्रॉपर बैटर ही मानकर चलना भाई के लिए। बट यार ये कोई थोड़ी होता है ऑफिशियल साइट में लिखने के लिए, राइट आर्म अंडर आर्म, अब तो ऊपर से फेंक के ऑफ ब्रेक ही लिख देता। आ, बाकी यहाँ से नियास मोहम्मद है, आ, बट उससे पहले सॉरी नितिन बाबू है, right hand batter, right arm pace डालता है, बॉलिंग मोस्टली मैचेस में आपको कराता हुआ दिख जाता है। 49 मैच में रन देखो 331 ही है, तो रन तो उतने ज़्यादा नहीं बनाए, 13 का ही एवरेज है, बट हाँ 22 विकेट इसने ज़रूर निकाले हुए हैं। उसके बाद में नियास मोहम्मद है, राइट हैंड बैटर है, इसके भी रन उतने ज़्यादा हैं नहीं। इस टीम में ना किसी के भी रन उतने ज़्यादा नहीं है, ये पहले दो खिलाड़ियों को छोड़कर। इन पहले दो खिलाड़ियों ने बहुत एक्सपीरियंस है, अच्छे खासे रन भी बनाए हुए हैं, बट बाकियों में ज़्यादा कुछ ऐसा देखने को मिलता नहीं है, ठीक है। तो बहुत कम प्लेयर्स है जो एडेक्स नाइट की तरफ से आपको आज लेने का मौका मिलेगा। नियाज मोहम्मद 21 मैच में 142 है, 2 विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं 2 मैच में। उसके बाद में आदिल लतीफ़ है, 11 मैच में भाई रन तो 72 ही है और एवरेज आप देखोगे तो 10 से भी नीचे का आता है, बट हाँ इसने 11 मैच में ना 8 विकेट निकाल रखे हैं, ये सबसे सही चीज़ यहाँ से निकल कर आती है। राइट आर्म पेस बॉलिंग करता है। उसके बाद में विष्णु है, 6 मैच में रन तो बना ही नहीं थे, रन भी सिर्फ इसके 2-3 ही थे, ठीक है, इसीलिए नहीं लिखे हुए। अगर होते ना भाई 20-25 भी तो भी मैं लिख देता, बट इसने 2-3 रन बनाए थे 6 मैच में, और एक ही मैच में आज तक इसने बॉलिंग कराई जिसमें 2 विकेट निकाल लिए थे, सिर्फ एक ही मैच में बॉलिंग कराई है। बाकी के 5 मैच में तो यहाँ से विष्णु भैया ने बॉलिंग भी नहीं कराई है, बाकी राइट आर्म मीडियम डालता ही है। और उसके बाद में यहाँ से सुजीत सुकुमारन है जिन्होंने राइट आर्म पेस डालता है, 5 मैच में 4 विकेट अब तक निकाल रखे हैं। उसके बाद में अजय जोन है, ये राइट आर्म स्पिन डालता है, 25 मैच में से इसने भी अब तक सिर्फ एक ही मैच में बॉलिंग कराई जिसमें इसने 1 विकेट निकाला है और रन भाई यहाँ से 6 ही बनाए, तो कुछ ज़्यादा खास निकल कर आता नहीं है अजय जोन। उसके बाद में जयेश मैथ्यू है, 39 मैच में 37 विकेट है, एक्सपीरियंस साथ साथ अभी हाल फिलहाल में ठीक ठाक सा फॉर्म है, राइट आर्म पेस डालता है। और उसके बाद में आपको यहाँ से एल्विन जोन देखने को मिल जाता है अठारह मैच में चौदह विकेट्स के साथ में। तो ये रहती है भाई कुछ कहानी यहाँ से, ठीक है, एडेक्स नाइट्स की तरफ से, बट ज़्यादा आपको पता चलेगा, ये तो प्लेयर स्टैट्स हो गए। अभी हाल फिलहाल कैसा खेल रहे हैं वो ज़्यादा चीज़ मेरे ख्याल से तो t10 में वही मैटर करता है भाई ज़्यादा, कि अभी हाल फिलहाल कैसा खेल रहा है खिलाड़ी। हाँ ऐसा हो सकता है जिसका रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा बेहतर हो, रिसेंट फॉर्म ख़राब हो तो भाई वो एक छुपा रुस्तम हो सकता है उस मैच के लिए, बट इस मैच में ऐसा कोई निकल के आता नहीं है। बासिल जॉर्ज देखोगे, जैसे मैं आपको बता रहा था कि पिछले पांच मैचेस मैचेस में इसने बॉलिंग नहीं कराई है, बट हाँ ये खिलाड़ी वैसा है जो एक बड़ी इनिंग खेल सकता है। मतलब पिछले पाँच में से तीन तो आपको ऐसे दिखेंगे जिसमें कि दस बार रन बनाए, बट दो इनिंग ऐसी है जो सिक्सटी वन और फिफ्टी सिक्स की खेल रखी है। तो ऐसा खिलाड़ी जो बड़ी इनिंग भी खेल सकता है, तो जेल में सीवीसी कर सकते हो। उसके बाद में सैमुअल स्टैनिलोस है, सिक्सटी टू रन एक विकेट, बाईस रन जीरो, बत्तीस रन जीरो, इकसठ रन एक विकेट, तैंतालीस रन एक विकेट। हर मैच में सैमुअल स्टैनिलोस ने पॉइंट्स दिए हैं। इसी वजह से आज का जो सबसे सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन है ना, यही बनता है। सबसे safe captain vice captain Samuel ही बनेगा। यादव मनु है, पिछले बार चार मैच में इसने ना दो मैच में तो बॉलिंग कराई जिसमें विकेट लेस है, एक में छब्बीस है, एक में दो चौदह और पच्चीस का स्कोर है। उसके बाद में यहाँ से नितिन बाबू है, बाबू भैया ने विकेट ऑलमोस्ट हर मैच में बॉलिंग है। पिछले पांचों के पांचों मैचेस में बाबू ने बॉलिंग कराई है, जिसमें कि एक मैच ऐसा है जिसमें दो विकेट और बाकी में एकदम नल बटे सन्नाटा यहाँ से देखने को मिलता है। उसके बाद में नियास मोहम्मद है, दो मैचेस, एक में 42, एक में दस रन एक विकेट। ओवरऑल परफॉर्मेंस काफ़ी ठीक है, बट है सिर्फ दो ही मैचेस। और उसके बाद में यहाँ से आदिल लतीफ़ है, जीरो विकेट, उसके बाद में छब्बीस रन एक विकेट, चार रन जीरो एक विकेट दो विकेट। ओवरऑल यहाँ से पिछले पाँच में से तीन मैच ऐसे हैं आदिल लतीफ़ के जिसमें बॉलिंग करते हुए दिख जाता है, तो हाँ ले सकते हो, डिसेंट प्लेयर आपके लिए। और उसके बाद में विष्णु है, दो ही मैचेस है, तीन और जीरो का स्कोर है। उसके बाद में सुजीत है, हर मैच में बॉलिंग कराई है। सेम चीज़ सुजीत सुकुमारन के साथ में भी कि भाई पिछले पाँच में से तीन मैच ऐसे हैं जिसमें सुजीत को विकेट मिले हैं, बाकी दो ऐसे हैं जिसमें विकेट नहीं मिले। और उसके बाद में यहाँ से अजय जोन है, राइट आर्म स्पिन। अब अजय जोन भैया ने पिछले पांच मैच में ना बैटिंग की है, ना बॉलिंग की है, ना कुछ नहीं किया है यहाँ से कुल मिलाकर। और उसके बाद में यहाँ से जयेश मैथ्यू है, पिछले अगर हम पांच मैचेस उठाकर देखें तो जयेश मैथ्यू एक मैच में तो ऐसा चमक गया, बहुत ही बढ़िया, और बाकी के जो चार मैचेस है उसमें जयेश मैथ्यू को विकेट्स नहीं मिले बिल्कुल भी। और एट लास्ट आपको एल्विन जोन देखने को मिलता है, ये कंसिस्टेंट रहा है भाई विकेट्स को लेके, मतलब पिछले पांच में पिछले सॉरी चार मैचेस में इसने बॉलिंग कराई है, पांच में से चार में बॉलिंग कराई जिसमें कि तीन में इसको विकेट मिले हैं, एक ही मैच ऐसा है जो ये विकेटलेस रहा है। तो ये रहती है एडेक्स नाइट की तरफ से जो हमारी प्लेइंग इलेवन है। एंड अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देखें तो देखो कुल मिलाकर दो चार प्लेयर है जो यहाँ इस टीम से कंसिस्टेंट रहते हैं, निकल कर आते हैं। एक तो पहले दो खिलाड़ी हो गए बासिल जॉर्ज और सैमुअल स्टैनलोस, ये तो हो गए बस दो जो सबसे मेन है, जो सबसे सेफ पिक बनता है इस टीम की तरफ से। बाकी आपके पास में देखो ऑप्शन है, आप यहाँ से आदिल लतीफ़ को ले सकते हो, और आदिल लतीफ़ क्या बैटिंग में भी ऊपर आता है, तो ये फ़ायदा हो जाता है। अदरवाइज आपके पास में एक ऑप्शन एल्विन जोन का रहता है यहाँ से लेने का, और एक आपके पास में है सुजीत सुकुमारन का। तो आई थिंक ये पांच प्लेयर है ग्यारह में से भाई जिनको आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी तो फिर ऐसा है कि जिन जेल में ही बनते हैं। और यादव मनु है वैसे बैटर सेक्शन में, अब यादव मनु को वहाँ ले लेना जहाँ पर आपको तीन ही भाई रखने ही रखने हैं, ठीक है, जहाँ पर आपको तीन बैटर तो पिक करने ही करना है, तो वहाँ पर आप यादव मनु यादव मनु को आप ले सकते हो। बाकी बात करते हैं दूसरी टीम जो कि मैटर डी है। अब इसका नाम ना ऐसा ही है कुछ, मैं पता अब तक इसको क्या पढ़ रहा था, मटर, वो हिंदी वाले मटर पीस है ना <laughs> वो, बट ठीक है मैटर डी ऐसा जैसा भी है, मैं देख लेना गलत बोल रहा हूँ सही बोल रहा हूँ इसका नाम तो, बट ऐसा ही बोलते हुए ठीक है। अब उसके बाद में माइकल दास है, देखो इस टीम की तरफ से ओपन करने वाले खिलाड़ी खिलाड़ी, और हर मैच में एक तो इनके ओपनिंग करने वाले खिलाड़ी चेंज हो जाते हैं। पिछले मैच में ये इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी, ये इनका बैटिंग ऑर्डर रहा था, बट ये चेंज भी कर सकते हैं या रेगुलर अभी चेंज करते हुए आ रहे हैं। ये मैच तो, ये तो बैटिंग ऑर्डर इनका पिछले मैच का, इससे जो पिछला मैच था उसमें अलग ही बैटिंग ऑर्डर था इनका, अलग ही खिलाड़ी खेल रहे थे इनके, तो ये एक चीज़ रहती है। तो जो बैटिंग ऑर्डर रहेगा वो मैं शेयर कर दूंगा Telegram Channel पर, तो इसलिए भी आपके लिए ज़रूरी है। बाकी माइकल दास देखो बाईस मैच में चार सौ पचानवे रन है और twenty seven point five zero का एवरेज है, बॉलिंग इसने कराई नहीं है। उसके बाद में अमर शर्मा है, right hand bat off break डालता है, इक्यावन मैच में चार सौ तेईस रन है बाईस के एवरेज के साथ में, और इकतालीस विकेट्स, मतलब काफ़ी अच्छे विकेट्स इसने निकाल रखे हैं, तो टीम में तो लेना है ही। उसके अलावा as a C V C option आपके पास में ये भी एक बन जाता है। बाकी कॉर्नेलियस यूनुस है, left hand bat right arm medium, चवालीस मैच में रन तो है भाई फोर थर्टी सेवन है, बहुत ज़्यादा नहीं है बट ठीक ठाक से। और एक ही मैच में इसने बॉलिंग कराई जिसमें एक विकेट है। मोहम्मद जुबैर है, राइट आर्म स्पिन डालता है, थर्टी थ्री मैच में एक सौ चौंतीस रन और तैंतीस मैच में से ग्यारह इनिंग ऐसी जिसमें बॉलिंग डाली है, और उन ग्यारह में ऐसा है कि भाई नौ बार इसने विकेट भी निकाल लिया, मतलब नौ विकेट निकाले कुल मिलाकर। उसके बाद में सैम एक्विलिना है, राइट हैंड बैटर है, तीस मैच में सौ रन के साथ में, एवरेज बड़ा ही यहाँ से खराब है, कुछ किया भी नहीं है अभी t10 में इस साल भी। बाकी पिंटू घोष है, छब्बीस मैच में तेईस विकेट भाई यहाँ से निकाल रखे हैं, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग करता है। और उसके बाद में यहाँ से मुथु कुमारन रहेगा, उनचास मैच में से इसने ना अड़तीस मैचेस ऐसे हैं जिसमें बॉलिंग डाली है, उनचास में से अड़तीस, जो काफ़ी अच्छा है बाकी प्लेयर्स के अगर कंपैरिजन में जो हम देखते हैं। और उन मैचेस में विकेट्स भी अच्छे खासे निकाले, वरना आपको किसी के भी विकेट है ना वो मैच और विकेट्स जो है बराबर आ, होते हुए दिखते नहीं है, बट यहाँ है, ठीक है। यहाँ पर भाई सुकुमारन ने सॉरी मुथु कुमारन ने अच्छे खासे विकेट्स निकाल रखे हैं, राइट आर्म मीडियम में बॉलिंग करता है। मैनुअल एंटनी है, ट्वेंटी नाइन मैच में से सत्रह में बॉलिंग कराई है, तेरह विकेट निकाले हैं, राइट आर्म मीडियम बॉलिंग डालता है। आरिफ सागर तेईस मैच में अट्ठारह विकेट है इसके नाम। उसके बाद में रेंसी जैकब है, इक्कीस मैच में से भाई दस अठारह मैच में बॉलिंग कराए, जो कि काफ़ी ठीक है, बट विकेट सिर्फ और सिर्फ दस ही निकाले, ठीक है। ये भी राइट आर्म मीडियम ही डालता है। और लास्ट वाला हमारे पास में जो अब्बासी आता है निकलकर, अजीम अब्बासी, ये भी राइट आर्म मीडियम ही डालता है। इसने चार मैच में से तीन मैच में बॉलिंग कराई और तीन विकेट्स इसने यहाँ से निकाले हुए हैं, ठीक है। तो ये रहते हैं कुछ हमारे मैटर डी के प्लेयर के जो स्टैट्स है। अब जरा इनका रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं जो ज़्यादा ज़रूरी है। अगर रिसेंट फॉर्म की बात करें तो भाई यहाँ से माइकल दास जो है बड़े कंसिस्टेंट रन बनाए हैं, 46, 22, 83, 33। एक आपके पास में ग्रैंड लीग का सीवीसी ऑप्शन ये बन जाता है। एक तो बासिल जॉर्ज था, एक आपके पास वो माइकल दास है। अब बासिल जॉर्ज फिर भी थोड़ा सा सेफ है, लोग उसको मैंने जहाँ तक देखा है वाइस कैप्टन कैप्टन बना रहे हैं, बट माइकल दास हाँ ये एक आपके पास में डिफरेंशियल ऑप्शन बन जाता है भाई सीवीसी करने का। अमर शर्मा तो ऑलमोस्ट हर मैच में पॉइंट्स है, इस एक मैच को अगर मैं छोड़ दूं, यहाँ दो विकेट, यहाँ तीन विकेट, यहाँ तीन विकेट, यहाँ दो विकेट, मतलब बॉलिंग से अच्छे खासे विकेट्स अमर शर्मा ने निकाल रखे हैं। बैटिंग से उतना कुछ खास नहीं किया, बट बॉलिंग से भाई ने कोई कसर नहीं छोड़ी अब तक। कॉर्नेलियस यूनिस अब तक भाई पिछले पांच में सिर्फ एक में ही चला है, छब्बीस बनाए थे, बाकी टाइम तो सिंगल डिजिट स्कोर है। मोहम्मद जुबैर की बात करें, इनका नाम भी पिछले पांच में से दो मैच तो ऐसे जिसमें रन बनाए हैं ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी थ्री, बाकी के तीन मैच नील बटे सन्नाटा है यहाँ से मोहम्मद जुबैर का। और सैम एक्विलिना फ्लॉप हुआ ही है। पिंटू घोष की बात करें तो भाई एक दो बार पिंटू घोष को विकेट मिल गए हैं, बाकी पिछले पांच में से तीन बार ऐसा है जब ये विकेटलेस गया है। उसके अलावा आपको यहाँ से मुथु कुमारन देखने को मिलता है, पिछले पांच मैच में से इसने चार में बॉलिंग कराई है, दो में इसको विकेट मिले हैं और दो में नहीं मिले हैं। और उसके बाद में एंथनी है, तीन मैचेस है, कुछ ज़्यादा खास नहीं है तीनों मैचेस में ही। आरिफ सागर के विकेट्स अगर हम देखें तो भाई पिछले पाँच में से तीन मैच ऐसे हैं जिसमें आरिफ सागर को विकेट मिल गया है और एक एक विकेट तो एटलीस्ट इसने फिर निकाला ही है। रैंसी जैकब तीन मैच बॉलिंग डाली है पिछले पाँच में से, तीनों विकेट लेस है। बाकी ट्राई करना चाहो तो थोड़ा सा रिस्की पिक है, बट ले सकते हो, जैसा आपने रिकॉर्ड देखा काफ़ी ठीक था। और अजीम अब्बासी है, पिछले तीन मैच में से दो में तो इसको विकेट मिले और एक बार ये गया है यहाँ से विकेटलेस, ठीक है। तो ये कहानी रहती है भाई मैटर डी की तरफ से, क्या कुछ प्लेइंग इलेवन एंड क्या इनके रिसेंट प्लेयर्स है, रिसेंट फॉर्म है। अब देखो इधर से अगर इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देखते हो जो स्मॉल लीग के लिए अच्छे बनते हैं, एक तो माइकल दास है, एक आपके पास में यहाँ से अमर शर्मा है, एक उसके बाद में यहाँ से पिंटू घोष या फिर मुथु कुमारन, किसी भी एक को अगर आप लेना चाहो तो भाई दोनों में से किसी एक को भी ले सकते हो। उसके बाद में आरिफ सागर हो गया, अजीम अब्बासी हो गया, ये आपके पास में स्मॉल लीग के प्लेयर जो है बन जाते हैं, जो कुल चार पांच प्लेयर्स निकल कर आते हैं। टीम पर आ जाते हैं अब सीधा। अब देखो चार पांच प्लेयर तो मैंने बता दिया अब आपको। अब टीम में अपन को किस किस को रखना है, तो टीम में देखोगे तो मैंने कॉर्नेलियस यूनुस को रखा है। बैटर सेक्शन में मेरे पास में स्टैनिलोस है, आ, माइकल दास है एंड यादव मनु, जैसा मैं आपको बोल रहा था, जहां पर भाई आपको तीन रखने हो वहां रख लेना, अदरवाइज यादव मनु की जगह पर और किसी के साथ में भी आप बड़े आसानी से जा सकते हो। बाकी आ, बासिल जॉर्ज हो गया, उसके बाद में शर्मा जी हो गए, कुमरन है और अजीम अब्बासी इन्होंने ऑलराउंडर सेक्शन में डाला है तो उसको मैंने लिया हुआ है। बाकी लतीफ़ है मेरे पास में, पिंटू घोष है और एट लास्ट मेरे पास में यहाँ से आरिफ हो जाता है, सागर आरिफ, ठीक है। तो ये है कुछ हमारी जो टीम बनती है। अब टीम में अगर हम सीवीसी की बात करें तो कैप्टन स्टैनिलोस और वाइस कैप्टन मैं गया हूँ यहाँ से अमर शर्मा के साथ में, क्योंकि भाई स्टैनिलोस ऐसा है कि बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छी कर रहा है, अमर शर्मा की तरफ से बॉलिंग अच्छी हो रही है। बासिल जॉर्ज का तो ऐसा है कि सिर्फ भाई बॉलिंग डाल रहा है अभी के लिए, ठीक, सॉरी बैटिंग कर रहा है, बॉलिंग डाल नहीं रहा है, तो थोड़ा सा रिस्की है इसको वाइस कैप्टन बनाना, इसीलिए मैंने सबसे सेफ के साथ में गया हूँ। तो ये हो जाती है टीम एंड सब चीज़ें। बाकी माइकल दास हो गया, ठीक है, ऐसे प्लेयर्स को सीवीसी में, बासिल जॉर्ज हो गया, ऐसे प्लेयर्स को सीवीसी में सी सॉरी ग्रैंड लीग में सीवीसी करना मत भूलना। तो ये जाती है अभी के लिए टीम एंड सब चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हुआ तो फटाफट से वो भी कर लो। एंड uh, बाकी ऑल the best इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।